हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी लोग? मैं सौरभ यादव आप सभी लोगों का GyanXp में स्वागत करता हूं। तो चलिए आज हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं आपके M2-R5.1 यानी कि Web Designing and Publishing के MCQs की क्लास को। तो अभी तक जो बच्चे भी क्लास में उपस्थित रहे उनको पता होगा कि गुड मॉर्निंग एवरीवन, कि अभी तक हम लोग वेब डिजाइनिंग के जो भी चैप्टर वाइज MCQs को लेके चल रहे थे। आज देखिए आपका चैप्टर थ्री HTML के कुछ MCQs को यहाँ पे सॉल्व कराया जाएगा। आपके चैप्टर थ्री यानी MCQs को कुछ सॉल्व कराया जाएगा। तो चलिए आज वैसे भी क्लास थोड़ा सा लेट हो गई है, ज़्यादा लेट ना करते हुए क्लास को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन कर रहा है what is HTML? HTML है क्या है? HTML है क्या है? HTML क्या है? तो क्या कह रहा है, एक ए कह रहा है HTML describe the structure of a web page. HTML ये डिस्क्राइब कर आपके वेब पेज के स्ट्रक्चर को बताता है। या HTML is the standard markup language mainly use to create web pages. या जो आपका HTML है ये एक स्टैंडर्ड मार्कअप लैंग्वेज है जो मेनली यूज किया जाता है आपके वेब पेजेस को क्रिएट करने के लिए, ठीक है। या सी कह रहा है HTML consist, HTML consist of a set of element that helps the browser how to view the content. या ये बताता है कि HTML के एलिमेंट जो हैं उनकी हेल्प से ब्राउजर पर उस कंटेंट को कैसे शो करना चाहिए। या फिर D all of the above. तो देखिए इसमें HTML ये भी डिस्क्राइब करता है कि ये वेब पेजेस, वेब पेजेस के स्ट्रक्चर को भी बताता है, ये भी इसका एक आंसर हो जाएगा। फिर कह रहा है the HTML stands markup language mainly use to create web pages. Web pages को क्रिएट करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। और सी HTML जो है ये HTML के एलिमेंट्स को कंसिस्ट करता है और ब्राउजर की सहायता से हम इसके कंटेंट को शो कर सकते हैं। और इसलिए इस क्वेश्चन में तीनों आपके ऑप्शन सही हैं, इसलिए आपका आंसर नंबर डी सही हो जाएगा। ऑल ऑफ द मेंशन, ये जो मेंशन सभी मेंशन हैं ये आपके सारे सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा, कह रहा है who is the father of HTML? HTML के फादर कौन थे? Who is the father of HTML? HTML के फादर कौन थे? तो क्या Rasmus Lerdorf, Tim Berners Lee, Brendan Eich या सर्जे ब्रिन? निम्नलिखित में से कौन सा ऑप्शन सही होगा? हाँ, तो इस क्वेश्चन में आपका आंसर नंबर बी सही हो जाएगा, Tim Berners Lee. Tim Berners Lee जो आपके थे ये HTML के फादर के रूप में जाने जाते हैं और ये इन, इन्हें इन्होंने ही डब्ल्यू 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 का भी आविष्कार किया। आगे की तरफ बढ़ते हैं। कह रहा है HTML stands for, HTML का फुल फॉर्म क्या होता है? तो ये तो सभी को पता होगा कि HTML का फुल फॉर्म क्या होता है। तो HTML जो आपका है इसका फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। इस क्वेश्चन में आपका आंसर नंबर ए सही हो जाएगा, hyper text markup language. HTML कैसी लैंग्वेज है? HTML आपकी एक मार्कअप लैंग्वेज है। कैसी लैंग्वेज है? HTML आपकी एक मार्कअप लैंग्वेज है, ठीक है। आगे की तरफ बढ़ते हैं।
कह रहा है which of the correct syntax to doc type in HTML5, ये एस लिखा हुआ, एस नहीं ये 5 है, ठीक है। HTML5 में, HTML5 में कौन सा एक करेक्ट डॉक टाइप डिक्लेरेशन है? जब भी आप कभी HTML की कोडिंग करते हैं तो सबसे पहले किस टाइप का, आ, कैसे डॉक्यूमेंट टाइप अपना डिक्लेयर करते हैं। हाँ, तो इस क्वेश्चन में आपका आंसर नंबर डी सही हो जाएगा। डॉक टाइप इस तरीके से डिक्लेयर करा जाता है, ये आपको बताता है आप किस टाइप के डॉक्यूमेंट को लिखने वाले हैं, किस टाइप के डॉक्यूमेंट की कोडिंग करने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है which of the following is use to read an HTML page and render it. इनमें से कौन सा, निम्नलिखित में से कौन सा एक आपका HTML के पेज को रीड करने, निम्नलिखित में से कौन सा आपका एक HTML के पेज को रीड करने और HTML के पेज को रीड करने और, और उसको रेंडर करने के लिए यूज करा जाएगा। तो क्या ए वेब सर्वर यूज करा जाएगा, बी वेब नेटवर्क यूज करा जाएगा, या फिर आपका वेब ब्राउजर, या डी वेब मैट्रिक्स, या फिर वेब मैट्रिक्स। तो इस क्वेश्चन में आपका आंसर नंबर सी सही हो जाएगा, वेब मैट्रिक्स, वेब ब्राउजर आपका सही आंसर हो जाएगा। ब्राउ-, देखिए जो कुछ भी कोडिंग हम लोग करते हैं अपने एडिटर पर और फिर उस कोडिंग, उस एलिमेंट्स को, अ, उसके आउटपुट को रन कराना, उसके रिजल्ट को देखने के लिए हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, वेब, एक वेब ब्राउजर का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है which of the following is not a difference between HTML and XHTML। निम्नलिखित में से कौन सा एक ऐसा है जो HTML और XHTML में डिफरेंस नहीं करता है। अब क्या ए वो चार्ज सीट होगी in both element and HTML is, HTML is text HTML, या B tags and attributes are case sensitive in HTML but not in XHTML, ठीक है। अब देखिए कह रहा है tags and attributes are case sensitive in HTML, तो ये तो हो नहीं सकता, ये गलत हो गया। अब इसमें कह रहा है char set, char set in both HTML and XHTML is text और HTML, ये टेक्स्ट और HTML होते हैं। और या फिर सी कह रहा है specially characters, special character must be escaped using character entities in XHTML unlike, unlike HTML। फिर कह रहा है char set in HTML is text और HTML whereas in XHTML is it is। तो इसमें से कौन सा आपका एक ऑप्शन सही हो जाएगा, इसमें से कौन सा आपका एक ऑप्शन सही हो जाएगा, इसमें से कौन सा आपका एक ऑप्शन सही हो जाएगा?
हाँ तो इसमें क्या स्पेशल कैरेक्टर जो होते हैं वो मस्ट बी इसके, ये आपका आंसर नंबर सी सही हो जाएगा, ठीक है। आगे की तरफ बढ़ते हैं। कह रहा which of the following tag is used for inserting the largest heading in HTML। HTML में, एचटीएमएल में किस टैग को इंसर्ट कराया जाता है एक लार्जेस्ट हेडिंग के लिए? लार्जेस्ट हेडिंग के लिए किस एक एचटीएमएल टैग को इंसर्ट कराया जाएगा? तो क्या हेड, H1, H6 या हेडिंग, किसको इंसर्ट कराया जाएगा जी? तो इस क्वेश्चन में आपका आंसर नंबर H6 सही हो जाएगा। H6 होता है आपका लार्जेस्ट हेडिंग के लिए, नहीं भैया H1, H6 आपका स्मॉल हेडिंग के लिए होता है, ये आपका स्मॉल हेडिंग के लिए, स्मॉलेस्ट हेडिंग, ठीक है, स्मॉलेस्ट हेडिंग के लिए हम लोग H6 का इस्तेमाल करते हैं। किसका? H6 का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। आगे की तरफ बढ़ते हैं। कह रहा what is DOM in HTML? DOM in HTML, HTML में डोम क्या होता है? एचटीएमएल में डोम क्या होता है? एचटीएमएल में डोम क्या होता है? तो क्या एचटीएमएल में कह रहा है a language dependent application programming, DOM एक लैंग्वेज डिपेंडेंट एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग है, या B hierarchy of object as ASP net, या फिर सी एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस, या D conversion for representing and interactive with object with object. भैया ये तो नहीं नहीं इतना ये फुल है, क्या हुआ, दिख नहीं रहा है क्या आपको क्वेश्चंस? आपको क्वेश्चंस नहीं दिख रहे हैं क्या? आपको क्वेश्चंस नहीं दिख रहे हैं क्या? दिखना तो चाहिए, लाइट तो फुल है। अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है। तो भैया डोम क्या होता है? तो जो आपका डोम है ये एक प्रोग-, ये आपका एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस होता है, ये आपका प्रोग्रामिंग इंटरफेस होता है, ठीक है। क्या होता है? ये आपका एक प्रोग्रामिंग इंटरफेस होता है। आगे की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है in which part of the HTML meta data is contained. HTML के किस पार्ट में मेटा डेटा को कंटेन करके रखा जाता है? एचटीएमएल के किस पार्ट में आपके मेटा डेटा को कंटेन करके रखा जाता है? एचटीएमएल के किस पार्ट में मेटा डेटा को कंटेन करके रखा जाएगा?
HTML के किस कंटेंट में, हाँ तो क्या हेड टैग में, टाइटल टैग में, HTML टैग में या फिर बॉडी टैग में? अब देखिए सभी को मैंने अभी जो अब मेरी पेड क्लासेस चल रही हैं, थ्योरेटिकल क्लासेस चल रही हैं, ठीक है, जिसमें डीप से पढ़ाया जा रहा है, उनमें सभी को मैंने बता रखा है कि मेटा डेटा को लिखने के लिए किसका प्रयोग करा जाता है। अभी हाल ही में आपको पढ़ाया गया है ये। हाँ, तो इस क्वेश्चन में आपका आंसर नंबर ए सही हो जाएगा, हेड टैग। हेड टैग के अंदर ही हेड टैग कुछ इस तरीके से लिखा जाएगा आपका, और हेड टैग के अंदर ही मेटा डेटा और टाइटल, हेड टैग के अंदर ही मेटा डेटा और टाइटल हम लोग देते हैं। हेड टैग के अंदर ही मेटा डेटा और टाइटल हम लोग देते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे की तरफ बढ़ चलते हैं, आगे की तरफ चलते हैं। करा which element, which element is used to get highlighted text in HTML5। HTML5 में, HTML5 में कह रहा है which element is used to get highlighted text in HTML5। किस HTML5 में किसके द्वारा आपके टेक्स्ट को हाईलाइट किया जाता है, आपके टेक्स्ट को HTML में किसके द्वारा हाईलाइट करा जाएगा? तो क्या इसमें, अब देखिए इसमें मार्क मार्क दो बार आ गया है, इसमें मार्क मार्क दो बार आ गया है। हाँ, तो आपका ऑप्शन नंबर मार्क ही सही हो जाएगा। यहाँ पे ये आ, कुछ मिस्टेक हुई है, आई थिंक यहाँ पे कोई मिस्टेक हुई है, ठीक है, इसमें आपका मार्क ऑप्शन एकदम सही है। फिर कह रहा है which of the following is not HTML5 tag, निम्नलिखित में से कौन सा आपका एक HTML5 टैग नहीं है। अब देखिए HTML और HTML5 दोनों अलग अलग चीजें हैं, HTML और HTML5 दोनों अलग अलग चीजें हैं। क्या अलग अलग है? अब HTML जो है आपका वो पुराना वर्जन है, HTML5 आपका नया वर्जन है, HTML5 आपका नया वर्जन है, ठीक है। अब इसमें से कौन सा आपका एक HTML5 का, नहीं नहीं भैया वीडियो HTML5 में ही आया, ऑडियो और वीडियो का ऑप्शन जो आया आपका ये HTML5 में ही आया है।
इस क्वेश्चन में आपका आंसर नंबर डी सही हो जाएगा, सोर्स। करा which how do we write comments in HTML? HTML में हम कमेंट्स को कैसे लिखते हैं? अब कमेंट्स को लिखने से पहले मैं आपको एक और चीज बता देता हूं, ये सब बताने से पहले मैं आपको एक चीज और बता देता हूं कि देखिए, अब आप लोग जो बच्चे भी GyanXp के ऐप से पढ़ रहे हैं, ठीक है, जो बच्चे भी GyanXp के ऐप से पढ़ रहे हैं उनके लिए एक और चीज, उनके लिए एक और चीज यहाँ पे आने वाली है, उनके लिए एक और चीज यहाँ पे आने वाली है। अब देखिए, जैसे आप एग्जाम देते हैं, जैसे आप ट्रिपल सी का या O LEVEL का एग्जाम देते हैं जाके कहाँ पे, जब जहाँ सेंटर आपका लगा होता है, तो जैसे क्वेश्चन वहाँ पे आते हैं, जैसे वहाँ पे इंटरफेस होता है कि एक आपका क्वेश्चन आया फिर आपको उस पर टिक करना है, जैसा बिल्कुल ऑप्शन जैसे एमसीक्यू बेस चलता है ना वहाँ पे, तो जैसे वहाँ एमसीक्यूज आते हैं एग्जाम में, बिल्कुल वैसे ही आपका इंटरफेस अब आएगा कहाँ पे, आपके कहाँ पे, आपके GyanXp ऐप पर। GyanXp ऐप पर अब आप लोग बिल्कुल वैसे ही मॉक टेस्ट को सॉल्व कर पाएंगे। मॉक टेस्ट हो गया या आपका टेस्ट हो गया, जितने भी टेस्ट हो गए उनको सॉल्व कर पाएंगे। जैसे कि आप लोग ट्रिपल सी एग्जाम जब देने जाते हैं वहां पे जैसे एमसीक्यूज आते हैं, हूबहू वैसा ही इंटरफेस जैसा आपको वहां एग्जाम में दिखेगा वैसा ही इंटरफेस आपको अब GyanXp के ऐप पर भी दिखेगा। तो जो बच्चे पेड क्लासेस कर रहे हैं या GyanXp के ऐप से क्लासेस कर रहे हैं, उन लोगों के लिए आप जब भी टेस्ट कराए जाएंगे तो बिल्कुल वैसा ही इंटरफेस रखा जाएगा जैसा आप एग्जाम में देंगे। तो इससे ये फायदा होगा कि आप वहां पे घबराएंगे नहीं और आपको पहले से चीजें पता होंगी हाँ कि कैसा इंटरफेस आएगा और कैसे हमें टिक करना है और सारी चीजें समझ में आएंगी आपको, बिल्कुल वैसा ही इंटरफेस। ठीक है, अब उसको इंटरफेस को समझने से पहले आगे एक बात कर लेते हैं। देखिए, जो बच्चे भी अभी तक पेड क्लासेस ज्वाइन नहीं करे हैं वो लोग ज्वाइन कर लें, क्योंकि यहाँ पे काफी डिटेल से, काफी डिटेल से आपके क्लासेस को कराया जा रहा है। अब देखिए क्या है, 3999 में ये आपको कोर्स अवेलेबल है, 399 में ये आपको कोर्स अवेलेबल है और इस कोर्स के अंदर आपको कई सारी चीजें मिलेंगी। आपको चैप्टर वाइज लाइव क्लासेस मिलेंगी, लाइव क्लास और जो लाइव क्लास होती है प्लस उनकी रिकॉर्डिंग्स भी आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। उसके बाद में कंप्लीट सिलेबस ई बुक मिलेगा, कंप्लीट सिलेबस ई बुक मिलेगा, plus model papers, previous year paper solutions और प्रैक्टिस सेट्स। ये तीनों चीजें आपकी कैसे कराई जाएंगी, जैसे आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, जैसे कि आपके एग्जाम में इंटरफेस होता है, जैसा आपके एग्जाम में इंटरफेस होता है हूबहू उसी तरीके से, बिल्कुल उसी तरीके से आपको आपसे ये क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, वैसे ही आपको ये क्वेश्चंस रिप्रेजेंट कराए जाएंगे। ठीक है, और इसमें सबसे जो ज्यादा दिक्कत होती है बच्चों को होती है प्रैक्टिकल में, कि प्रैक्टिकल कैसे करें, आ, क्या आएगा प्रैक्टिकल में, ये सारी चीजें आपको यहाँ पे दी जाएंगी। पहले से ही आपको, पहले से ही आपको ये क्वेश्चन सॉल्व कराए जाएंगे प्रैक्टिकल के। अभी आज जैसे कि अभी पेड क्लासेस में।
टॉपिक वाइज चैप्टर चल रहा है, ठीक है, चैप्टर वाइज टॉपिक्स चल रहे हैं, टॉपिक्स हर एक चैप्टर के अभी चल रहे हैं। अब हम वहाँ पे पहले चैप्टर करा रहे हैं, फिर एमसीक्यूज करा रहे हैं, फिर चैप्टर, फिर एमसीक्यूज, फिर जब सारे चैप्टर खत्म हो जा रहे हैं, सारे चैप्टर हो जाएंगे, उसके बाद आपके एमसीक्यूज चलाएंगे, आपके प्रैक्टिस सेट सॉल्व कराएंगे, मॉडल पेपर सॉल्व कराएंगे और आपकी प्रैक्टिकल लाइव क्लासेस कराएंगे। अभी काफ़ी सारे बच्चे जुड़ चुके हैं हमारे साथ में पेड क्लासेस में, अभी भी आपके साथ में कई सारे बच्चे क्लास में जुड़े होंगे। जैसे कुछ बच्चों के मैं, मैं नाम ले लेता हूँ, पटेल जी, बारीक जी, और भी कई सारे बच्चे हैं जो पेड क्लासेस को परचेज कर चुके हैं। अब देखिए वहां पे प्रैक्टिकल क्लासेस भी होंगी, काफी ज्यादा सोल्यूशन आपको सहायता मिलेगी। और जो बच्चे अभी तक GyanXp के ऐप को नहीं डाउनलोड कर पाए हैं वो GyanXp के GyanXp के ऐप को डाउनलोड करें। यहाँ पे आपको कोड लैब नाम से कोडिंग करने का ऑप्शन मिल जाएगा और कोड हेल्प नाम से भी आप कोडिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से आप अपने कोड्स को अपने फोन के जरिए इंप्लीमेंट करा सकते हैं, अपने फोन के जरिए ही आप अपने कोड्स को इंप्लीमेंट करा सकते हैं। ठीक है, चलिए अपने टॉपिक पे आ जाते हैं। हाँ, तो कह रहा है how do we write comments in HTML। HTML में हम कमेंट्स को कैसे देते हैं? तो भैया एचटीएमएल में कमेंट्स को हम लोग कैसे देते हैं? तो कुछ एचटीएमएल में क्या होता है, एचटीएमएल में कमेंट कैसे दी जाती हैं? एचटीएमएल में कमेंट इस तरीके से दी जाती हैं। तो यहाँ पे आपका ये वाला बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ये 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 दो बिन नीचे ही बिंदी आ गई हैं, ठीक है, ये दो नीचे ही बिंदी आ गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। कह रहा which of the following element in HTML file defines video और मूवी कंटेंट। निम्नलिखित में से कौन सा आपका एक ऐसा टैग है जो आपके वीडियो या वीडियो को या मूवी कंटेंट को डिफाइन करेगा या आपके मूवी कंटेंट को डिफाइन करेगा? तो क्या ए वो वीडियो होगा, बी मूवी होगा, सी ऑडियो होगा या फिर डी मीडिया होगा? अब देखिए काफी सारे बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर इजीली दे देंगे। हाँ देखिए काफी सारे बच्चों को प्रॉब्लम होगी यहाँ पे, कहेंगे कि वो मीडिया मीडिया उसमें ऑप्शन हो जाएगा। ध्यान से सुनिए, कह रहा है which of the following element, निम्नलिखित में से कौन सा एलिमेंट HTML5 को HTML5 में वीडियो या मूवी कंटेंट को डिफाइन करेगा? कौन सा डिफाइन करेगा भैया? काफी कंफ्यूजन लग रही है इसमें आपको। अच्छा थर्टीन का डी मीडिया, ये अच्छा है, ये अच्छा है।
वीडियो टैग भी हो सकता है इसमें, ठीक है। Which of the following is not the element associated with the with the table layout? निम्नलिखित में से कौन सा element H T M L table layout के साथ में एसोसिएट नहीं रहता है? A alignment, B colour, C size या डी स्पैनिंग, या फिर डी स्पैनिंग। तो भैया कलर रहता है, ठीक है, स्पैनिंग नहीं रहता है। करा which element is used for styling H T M L five layout? निम्नलिखित में से कौन सा आपका एक एलिमेंट, निम्नलिखित में से कौन सा आपका एक एलिमेंट H T M L five के लेआउट को स्टाइल देने के लिए यूज करा जाएगा? एलिमेंट का मतलब आपका फ्रेमवर्क या प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ही कह लीजिए, ये भी फ्रेमवर्क ही है आपका। तो क्या जावा स्क्रिप्ट होगा, जे क्वेरी, पीएचपी या फिर आपका सीएसएस? निम्नलिखित में से कौन सा आपका एक ऑप्शन सही हो जाएगा? हाँ, तो इस देखिए एचटीएमएल में जब आप एचटीएमएल में आप उसको उसकी स्टाइल को फॉर्मेट करेंगे, उसकी स्टाइल, उसको किसी भी एलिमेंट्स को स्टाइल देंगे, तो उसके लिए आपको सीएसएस का इस्तेमाल करना पड़ता है। और सीएसएस का ही एक फ्रेमवर्क होता है जिसको जो आपके चैप्टर में सीएसएस फ्रेमवर्क नाम से है, जिसका नाम है आपका डब्ल्यू थ्री सीएसएस। तो इस क्वेश्चन में आपका आंसर, आंसर नंबर ए सही हो जाएगा, सीएसएस। अब ये जावा स्क्रिप्ट जो आपकी है ये डायनेमिक लैंग्वेज हो जाती है, ये आपका ठीक है, और ये आपकी सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज हो जाएगी, ये आपके सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज हो जाएगी। सर्वर से डेटा को कनेक्ट करने के लिए, डेटाबेस को क्रिएट करने के लिए आपको पीएचपी की आवश्यकता पड़ती है। फिर कह रहा है which HTML tag, which HTML tag is used for making character appearance bold. निम्नलिखित में से कौन सा टैग किसी कैरेक्टर के अपीयरेंस को बोल्ड करने के लिए यूज करा जाएगा? किसी कैरेक्टर के अपीयरेंस को बोल्ड करने के लिए यूज करा जाएगा। तो क्या ए वो यू टैग होगा, बी टैग होगा, बी आर होगा या आई होगा? तो सभी को पता है बोल्ड करने के लिए B tag, C sorry B tag का इस्तेमाल करेंगे, बी मतलब बोल्ड टैग का इस्तेमाल करेंगे। आगे की तरफ बढ़ते हैं। कह रहा which HTML tag is used to insert an image. निम्नलिखित, अभी देखिए पटेल जी और बारीक जी, अभी मैंने कराया है क्लास में ये, निम्नलिखित में से कौन सा आपका एक इमेज को इंसर्ट कराने के लिए यूज करा जाएगा? निम्नलिखित में से कौन सा आपका एक इमेज को इंसर्ट कराने के लिए यूज करा जाएगा? हाँ भैया, तो आपका आंसर नंबर सी सही हो जाएगा। इमेज और इमेज के साथ में इसका एट्रीब्यूट लगता है एसआरसी, इसका मतलब होता है सोर्स, इसका मतलब होता है सोर्स, ठीक है। HTML is a subset of, HTML किसका सबसेट है? HTML किसका सबसेट है?
एचटीएमएल जो है वो किसका सबसेट है? हाँ, जो आपका एचटीएमएल है वो किसका? एसजीएमएल, एसजीएमएल का सबसेट है। अब एसजीएमएल का फुल फॉर्म क्या होता है? एसजीएमएल का फुल फॉर्म क्या होता है, कौन बताएगा? एसजीएमएल का फुल फॉर्म क्या होगा? तो भैया एसजीएमएल का फुल फॉर्म होता है स्टैंडर्ड जनरलाइज मार्कअप लैंग्वेज। इसका फुल फॉर्म देखिए मैं यहाँ पे लिखे दे रहा हूं, standard, standard generalise markup language. अब ये लैंग्वेज समझ जाइएगा, ठीक है। जनरलाइज की स्पेलिंग गलत हो तो अपने आप से सही कर लीजिएगा। ये यहाँ पे होगा जनरलाइज, जनरलाइज, ठीक है। आगे की तरफ बढ़ते हैं। कह रहा है which character is used to represent when a tag is closed in HTML। जब एचटीएमएल में टैग को क्लोज करना होता है, जब भी आपको एचटीएमएल में टैग को क्लोज करना होता है तो किस, किस कैरेक्टर का प्रयोग करते हैं? तो किस कैरेक्टर का प्रयोग करते हैं? हाँ भाई, इस सी, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, सी वाला आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। करा among the following which is the HTML paragraph tag, निम्नलिखित में से कौन सा आपका एक पैराग्राफ टैग है? तो पैराग्राफ टैग आपका ये हो जाएगा पी टैग, ठीक है। पी टैग के थ्रू हम लोग एचटीएमएल में किसी पैराग्राफ को डिफाइन करते हैं। करा in HTML which attribute is used to create a link that opens in a new window. निम्नलिखित में से, अब ये देखिए, ये जिसने पढ़ा होगा उसी को पता होगा, ये जिसने पढ़ा होगा उसी को पता होगा। अब इस चीज को मैंने अच्छे से डिफाइन भी करा है क्लास में, इस चीज को मैंने अच्छे से डिफाइन भी करा है क्लास में, काफी डीपली डिफाइन करा है, ठीक है। जो बच्चे भी पेड क्लासेस के हैं उनको पता होगा ये मैंने अच्छे से डिफाइन करा है। अब देखिए क्या है, कह रहा है इन एचटीएमएल, एचटीएमएल में विच एट्रीब्यूट, कौन सा attribute is used to create a link. अब एक लिंक को क्रिएट करने के लिए यूज करा जाएगा that opens in a new window tab, कौन एक नए विंडो टैब में ओपन होगा। चलिए देखिए तुरंत आंसर आ गए। तो भैया जब भी आप किसी लिंक को क्रिएट करते हैं, अब लिंक को कैसे क्रिएट करेंगे, तो लिंक ऐसे एंकर टैग में, और एंकर टैग के अंदर आपका एच आर ई एफ एट्रीब्यूट होगा और उसके अंदर आपका यहाँ पे यू आर एल दिया जाएगा, यू आर एल को क्लोज करेंगे, फिर यहाँ पे आपका टारगेट एट्रीब्यूट लगाएंगे इस तरीके से कुछ, और टारगेट एट्रीब्यूट के अंदर आप अपनी वैल्यूज को यहाँ पे देंगे जो भी देना होगा। जैसे ब्लैंक देना है तो ब्लैंक, सेल्फ, कई सारे मैंने कुछ चार या चार वैल्यूज बताई है ना।
लिखाई पाँच छह है, होती चार, बताई चार हैं। कह which element is used for short quote quote short quotes को लिखने के लिए किस एलिमेंट का हम लोग यूज़ करते हैं? शॉर्ट कोट्स को लिखने के लिए, शॉर्ट कोट्स को लिखने के लिए हम लोग किस एलिमेंट्स का, किस एलिमेंट का यूज़ करते हैं? हा? नहीं नहीं भैया ए बी बी आर नहीं होता है। शॉर्ट कोटेशन देने के लिए, शॉर्ट कोटेशन देने के लिए, नहीं नहीं ईएम तो आपका इंफेसाइज टेक्स्ट हो जाएगा, टेक्स्ट को ईएम मतलब इंफेसाइज टेक्स्ट, ठीक है, इसमें आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। <clears throat> आगे की तरफ़ बढ़ते हैं। कह रहा which of the following HTML tag is used to create an unordered list. एक अनऑर्डर्ड लिस्ट को क्रिएट करने के लिए आप लोग किस टैग का इस्तेमाल करेंगे? एक अनऑर्डर्ड लिस्ट को क्रिएट करने के लिए आप लोग किस टैग का इस्तेमाल करेंगे? तो भैया अनऑर्डर्ड लिस्ट को क्रिएट करने के लिए ओएल टैग का इस्तेमाल करा जाता है, ओएल टैग का इस्तेमाल करा जाता है। और ओएल का, ओएल का एट्रीब्यूट कौन होता है? ओएल, ओएल तो दिया था, ओएल के अंदर जब अनऑर्डर्ड लिस्ट क्रिएट कर रहे होते हैं तो उसके अंदर एक और टैग किया दिया जाता है ऑप्शंस को क्रिएट करने के लिए। ऑप्शंस को क्रिएट करने के लिए एक और टैग आपका दिया जाता है। ओ सॉरी सॉरी सॉरी, ध्यान से उतर गया, sorry. UL unordered list, UL unordered list, हाँ L I, L I option को क्रिएट करने के लिए आपको एल आई टैग देना पड़ेगा, ठीक है। फिर कह रहा which HTML is used for abbreviation और एक्रोनियम। अब इनमें से कौन सा आपका एक एब्रीवेशन देने के लिए, एब्रीवेशन देने के लिए यूज करा जाएगा? एब्रीवेशन देने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा आपका एक टैग यूज करा जाएगा? अब देखिए एब्रीवेशन देने के लिए आ गया तो, तो ये इजी हो गया। तो भैया एब्रीवेशन देने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं हम लोग? A B B R tag का इस्तेमाल करते हैं। A B B R tag का इस्तेमाल करते हैं, एब्रीवेशन होता है ये। कह which of the following tag is used to add a row in a table. अब टेबल में एक रो को ऐड करने के लिए किस एचटीएमएल एलिमेंट का उपयोग करा जाएगा? टेबल में एक नई रो को ऐड करना है अब, ठीक है, तो टेबल में एक नई रो को ऐड करने के लिए आपको टी आर टैग का इस्तेमाल करना पड़ेगा। टी एच होता है आपका टेबल हेडर के लिए, टेबल हेडर के लिए आपका टी एच होता है, टी डी आपका टेबल डेटा के लिए हो जाएगा, ठीक है। What is the work of address element in HTML5? HTML में एड्रेस एलिमेंट का प्रयोग क्या होता है? एचटीएमएल में एड्रेस एलिमेंट का प्रयोग क्या होता है बताइए, कौन बताएगा?
अब बताइए क्या करेगा? हाँ तो एड्रेस टैग किस लिए होगा? नहीं नहीं आईपी यही तो यही तो समझने वाली चीज थी यहाँ पे। अब देखिए एड्रेस एलिमेंट क्या करता है आपका, ये आपके कॉन्टैक्ट की डिटेल्स को ऑथर के लिए, ऑथर के लिए कॉन्टैक्ट की डिटेल्स को कंटेन करता है। करा which of the following tag is used to create a text area in HTML। HTML में एक टेक्स्ट एरिया, जैसे मान लिया आपने ये पूरी एक, ये एक आपने वेब पेज बना दिया, अब यहाँ पे चाहते हैं कि जो इसको पढ़े वो अपना यहाँ पे कमेंट भी छोड़े, तो ऐसे एक टेक्स्ट बॉक्स बनाया जाता है। वो किस, वो किस एलिमेंट के थ्रू, किस टैग के थ्रू बनाया जाएगा, वो किस टैग के थ्रू बनाया जाएगा, तो भैया वो आपका टेक्स्ट एरिया, टेक्स्ट नहीं नहीं भैया टेक्स्ट एरिया, वो इनपुट टाइप टेक्स्ट अलग हो गया, वो तो फॉर्म में करेंगे। टेक्स्ट एरिया देते हैं हम लोग, टेक्स्ट एरिया। कह रहा है to show deleted text which HTML element is used. ठीक है, एचटीएमएल में डिलीटेड, डिलीट किए गए, नहीं नहीं फॉर्म नहीं, हाँ फॉर्म ही था, पर फॉर्म में भी आपको एक टेक्स्ट एरिया, देखिए कभी-कभी आप फॉर्म भरते हैं, फॉर्म में पूछता है, पर वो वहाँ पे आपको टेक्स्ट एरिया ही देना पड़ेगा। ठीक है, इनपुट टाइप टेक्स्ट तो अलग हो गई, वो तो एक क्राइटेरिया को फिल करने के लिए करा जाएगा। ठीक है, फिर यहाँ पे करा जाएगा कि टेक्स्ट, देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, फिर से देखिए, कह रहा है which of the following tag is used to create text area in HTML form. HTML form में टेक्स्ट एरिया क्रिएट करने के लिए क्या करेंगे, तो भैया ये इनपुट टाइप टेक्स्ट एरिया नहीं है, यहाँ पे आप टेक्स्ट देखिए वो इनपुट टाइप दे रहे हैं, वहाँ पे आप क्या इनपुट कर रहे हैं, बट आपको जब अगर अदर से टेक्स्ट लिखना होगा, जैसे कभी कुछ फॉर्म भरते हैं तो वहाँ पे आपको नीचे अपनी, जैसे मान लेते हैं आप किसी एग्जाम को देने जाते हैं और उसमें वो एग्जाम का एग्जाम की ओ एम आर शीट को भर रहे होते हैं, तो वो एक टाइप का फॉर्म ही तो होता है। अब उस फॉर्म के नीचे आपको एक एरिया दिया होता है जहाँ पे आपकी हैंड राइटिंग को माँगता है कि भैया ऊपर जो पैसेज लिखा हुआ है उस पैसेज को आप नीचे भी लिखिए। तो उस टाइप के बॉक्स को, ऑनलाइन बॉक्स को बनाने के लिए, ठीक है, अपने वेबसाइट में बॉक्स को, अपने वेब पेज में बॉक्स को बनाने के लिए हम लोग टेक्स्ट एरिया एट्रीब्यूट एलिमेंट का यूज करते हैं। अब ये बताइए डिलीटेड टेक्स्ट को शो कराने के लिए किस एचटीएमएल एलिमेंट का यूज करेंगे, बताइए भैया किस एलिमेंट का यूज करेंगे?
हाँ ए का डेल। क्या what is the correct syntax of a web address? Web address के लिए कौन सा आपका एक करेक्ट सिंटैक्स हो जाएगा? वेब एड्रेस के लिए कौन सा आपका एक करेक्ट सिंटैक्स हो जाएगा? वेब एड्रेस के लिए करेक्ट सिंटैक्स आपका कौन सा हो जाएगा? क्या हो जाएगा? पाथ प्रीफिक्स। अच्छा पाथ प्रीफिक्स हो जाएगा। पाथ तो पहले होता भी नहीं है, पाथ तो पहले होता भी नहीं भैया, पाथ तो पहले होता भी नहीं है। ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। ओ सॉरी, स्कीम प्रीफिक्स, फिर डोमेन पोर्ट, फिर पाथ, फिर फाइल नेम, ये आपका ऑप्शन सही होगा, ये आपका ऑप्शन सही होगा। पहले स्कीम होती है, फिर प्रीफिक्स उसका होता है, फिर आपका डोमेन पोर्ट होता है, फिर path, then file name, then file name होता है आपका, ठीक है, देन फाइल नेम होता है। करा which tag is use to create a drop down in H T M L five, H T M L form. अब देखिए H T M L form, H T M L form में एक ड्रॉप डाउन लिस्ट को क्रिएट करने के लिए किस टैग का इस्तेमाल करा जाएगा? अब ये अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, बताइए भैया किसका इस्तेमाल करेंगे? बिल्कुल सही बात है, drop down, drop down menu बनाने के लिए आपको सेलेक्ट टैग का, सेलेक्ट टैग का उपयोग, उपयोग करना पड़ेगा। Which tag is use to create a number list in H T M L? H T M L में एक नंबर लिस्ट को क्रिएट करने के लिए किस टैग का इस्तेमाल करेंगे? तो जब नंबर लिस्ट की बात कह ही दी गई है तो ऑर्डर्ड का काम करेंगे, OL। ठीक है, चलिए जल्दी से क्वेश्चन देख लेते हैं, दो तीन और, अब मुझे लग नहीं रहा 50 हो पाएंगे। How to create A C E C aux in H T M L form. ठीक है, एच टी एम एल में, एच टी एम एल में A C A C aux in, अ, कैसे क्रिएट करेंगे, कैसे क्रिएट करेंगे?
कैसे क्रिएट करेंगे भैया? तो कैसे क्रिएट करेंगे? एक्चुअली ये क्वेश्चन मुझे लगता है गलत हो गया है, ये यहाँ पे इनकरेक्ट रह गए हैं, ठीक है, इस क्वेश्चन को छोड़ देते हैं, आगे की तरफ देख लेते हैं। Which of the following extension is used to save an HTML file? HTML file को सेव करने के लिए आपको किस टाइप का एक्सटेंशन नेम, वहां पे थोड़ा गड़बड़ी हो गई, आगे बता देंगे उसको। Which of the following extension is used to save an HTML file? HTML file को सेव करने के लिए किस एक्सटेंशन का उपयोग करते हैं? HTML का उपयोग करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है which tag is used to create a blank line in HTML? HTML में ब्लैंक लाइन को क्रिएट करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? HTML में ब्लैंक लाइन को क्रिएट करने के लिए किसका प्रयोग करेंगे? HTML में ब्लैंक लाइन को क्रिएट करने के लिए BR टैग का प्रयोग करेंगे। किसका? हाँ, डी कैसे हो गया भैया? डी ए तो ए तो एंकर टैग हो गया ना, वो ब्लैंक लाइन कैसे क्रिएट करेगा? ब्लैंक लाइन कैसे क्रिएट करेगा भाई? हाँ, बी आर ब्रेक करेगा लाइन, वो एक लाइन ही क्रिएट हो जाएगी, ब्लैंक लाइन, वो एक लाइन ही भाई। अब जब एक लाइन को तोड़ रहा है तो सीधी सी बात है वो एक लाइन बना भी तो रहा है। Which HTML tag is used to convert the plain text into italic format? Italic format में हाँ ब्लैंक यानी, हाँ ब्लैंक यानी ब्रेक। कह रहा है कौन सा टैग टेक्स्ट को इटैलिक फॉर्म में चेंज करेगा, तो ये कौन करेगा? आई करेगा। अब देखिए जो भी फिर से एक बार बताए दे रहा हूं, फिर से एक बार आपको बताए दे रहा हूं कि देखिए आप जो भी बच्चे अभी जु, जुलाई 2024 के लिए O LEVEL की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो लोग GyanXp के ऐप से कोर्स को परचेज कर सकते हैं, ठीक है, कोर्स को परचेज कर सकते हैं। और ये अभी आपको यहाँ पे ऑफर भी मिल रहा है। ये कोर्स सिर्फ आपका 399 में अवेलेबल है और इसमें कई सारी आपको चीज़ें मिलेंगी। अभी आपकी क्लासेस लाइव चल रही हैं, काफ़ी सारे बच्चे यहाँ जुड़ चुके हैं, आपके अभी क्लास में उपस्थित हैं, उनसे आप पूछ सकते हैं, ठीक है। अब कई सारी चीज़ें हम आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी। मैंने काफ़ी सारी चीज़ें बताई, जैसे कि आपको एग्ज़ाम, जैसे आपको एग्ज़ाम में क्वेश्चंस आएंगे, जैसा इंटरफेस वहां पे होगा, जैसे आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन शो हो रहे होंगे हूबहू वैसे ही इंटरफेस अब GyanXp भी दे रहा है आपको।
वैसे ही जैसे आप टेस्ट देंगे बिल्कुल वैसा ही आप फील करें, एक्सपीरियंस आप करेंगे जैसा आप एग्जाम में करते हैं। सेम इंटरफेस वैसा ही आएगा आपके पास में, ठीक है। अब बस यही है, आपकी जो वो वेबसाइट होती है वो रिस्पॉन्सिव नहीं होती है, वो सिर्फ आपके सिस्टम पे चलेगी, बट जो ये वेबसाइट होगी, जो ये टेस्ट होंगे ये आपके रिस्पॉन्सिव होंगे, इसको आप फ़ोन पे भी दे सकते हैं। तो जो बच्चे भी अभी तक GyanXp के ऐप से नहीं जुड़े हुए हैं वो जुड़ जाएं। काफ़ी सारी चीज़ें बहुत ही कम प्राइस में आपके लिए लेके आ रहे हैं, इतना कोई नहीं देता। ये model paper, previous year paper solutions और प्रैक्टिस सेट्स कोई नहीं देता भैया। प्लस रिकॉर्डिंग क्लासेस भी आपको मिलेंगी, तो पता नहीं मिले या ना मिले मुझे नहीं पता है, हालांकि नहीं देता है कोई। और लाइव क्लासेस चलती हैं आपकी, देखिए प्रैक्टिकल लाइव क्लासेस भी चलेंगी, ठीक है। तो ऐसा करते हैं आज के लिए इतना ही रखते हैं, कल आपसे मिलेंगे इसी वक्त। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।